नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं अखंड ज्योति। देखिए, Bihar के चार सीटों पर उपचुनाव होने हैं और इन चार सीटों पर प्रचार अब थम चुका है और ऐसे में इन सीटों पर दिग्गज नेताओं का इज्जत अब दांव पर लग चुका है। बात शुरू करते हैं इमामगंज सीट से। चूंकि इमामगंज विधानसभा सीट पर एक और Jitan Ram Manjhi की बहू दीपा मांझी चुनावी मैदान में है। Jitan Ram Manjhi जो केंद्रीय मंत्री है और उनकी बहू अब इस चुनावी मैदान में उतर चुकी है। साथ ही साथ संतोष सुमन जो Bihar सरकार में मंत्री हैं और उनके सामने लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव के सिपाही रोशन मांझी चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। देखिए, कल के दिन वोटिंग होना है और उससे पहले समझिए कि कई बड़े दिग्गज नेताओं का इज्जत जो है वह साख पर लगा हुआ है, एक तरीके से दांव पर लग चुका है। वहीं साथ ही साथ हम बात करेंगे बेलागंज विधानसभा सीट की। बेलागंज विधानसभा सीट पर जो राष्ट्रीय जनता दल का सबसे सेफ सीटों में से एक माना जाता था, जो लगभग 30 से 35 वर्षों का गढ़ रहा है और वहां इस बार राष्ट्रीय जनता दल को डर सता रहा है। यही बड़ी वजह है कि तेजस्वी यादव, हिना साहब, लालू प्रसाद यादव, ओसामा साहब, राष्ट्रीय जनता दल के तमाम जो बड़े नेता हो, चाहे वो MY समीकरण के तहत आते हो, वो सभी वहां पहुंच के जम के प्रचार प्रसार किए हैं और उनके सामने जनता दल यूनाइटेड के मनोरमा देवी सामने में है। और ऐसे में लहर जो है वहां इस बार मनोरमा देवी का देखने को राष्ट्रीय जनता दल के सामने जनता दल यूनाइटेड की उम्मीदवार मनोरमा देवी खड़ी है। और ऐसे में लालू प्रसाद यादव का पहुंचना, हिना साहब का पहुंचना कहीं ना कहीं एक बड़ा जो हॉट सीट जो है वह बन चुका है बेलागंज। चूंकि एक और प्रशांत किशोर भी अपने मैदान में मुस्लिम उम्मीदवार उतार चुके हैं मोहम्मद अमजद अली को, और ऐसे में टक्कर की लड़ाई जो है वह वहां देखने को मिल रही है। और यही बड़ी वजह है कि कई बड़ी दिग्गज नेताओं की जो इज्जत जो है वह दांव पर लगी हुई है बेलागंज सीट पर भी। वहीं बेलागंज के अलावा बात अब रामगढ़ विधानसभा सीट की करेंगे। चूंकि उस सीट से पहले जगदानंद सिंह के पुत्र Sudhakar Singh विधायक थे, जो लगभग 200 के तकरीबन वोट से चुनाव जीतकर वह विधानसभा गए थे और इस बार उनके ही भाई अजीत सिंह चुनावी मैदान में है राष्ट्रीय जनता दल की ओर से। हालांकि दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी ने भी उनकी ही जाति के उम्मीदवार सामने रख दिए हैं, इस वजह से भी लड़ाई काफी टक्कर की मानी जा रही है। दूसरी ओर बीएसपी ने यादव उम्मीदवार उतारे हैं, दूसरी ओर जनसुराज कुशवाहा उम्मीदवार उतारे हैं, जिस वजह से वहां की लड़ाई और रोमांचक हो चुकी है। और ऐसे में जो रामगढ़ सीट है वह भी काफी दिलचस्प बना हुआ है। उस सीट पर Sudhakar Singh की इज्जत भी दांव पर लगी है। चूंकि पिछले दिनों कई बड़े बयान Sudhakar Singh के निकलकर सामने आए थे जो लगातार सुर्खियों में तैर रहे थे, और ऐसे में अब बात तरारी की कर लेते हैं। तरारी जो भूमिहारों की सीट रही है, चर्चे में काफी रही, और ऐसे में इस सीट पर Sunil Pandey की इज्जत भी दांव पर है भारतीय जनता पार्टी की। चूंकि इस सीट से उनके बेटे विशाल प्रशांत, Sunil Pandey के बेटे विशाल प्रशांत को भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीदवार बनाया है। दूसरी ओर भाकपा माले के उम्मीदवार उतारे गए हैं और ऐसे में यह देखना लड़ाई भी काफी दिलचस्प होने वाला है। चूंकि जो भूमिहार समाज के लोग हैं वह इस बार प्रशांत किशोर की ओर भी रुख कर रहे हैं। कुछ जो छोटी बड़ी संख्या में जो भूमिहार है वह भी प्रशांत की प्रशांत किशोर की ओर रुख कर रहे हैं, यानी जन सुराज की ओर। ऐसे में यह लड़ाई काफी देखना दिलचस्प होने वाला है। देखिए, चार सीटों पर उपचुनाव होने हैं, कल के दिन मतदान होने हैं, उसके बाद परिणाम निकलकर सामने आएंगे। हालांकि उससे पहले कई बड़ी दिग्गज हस्तियों का, जिसमें उम्मीदवारों की बात छोड़ दे, उनके अलावा जो बड़े नाम हैं उनकी इज्जत दांव पर लगी है। देखना होगा आगे आगे क्या कुछ निकलकर सामने आता है, कौन जीत दर्ज कर पाते हैं। तब तक के तमाम हर अपडेट को देखते रहने के लिए The India Top देखते रहे। धन्यवाद।